नमस्त दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वावत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्येसनातर में और आज हमारे साथ में एक नए मेहमान हमारे साथ में जुड़े है अभिजी जोग ynुप अभी जी जी आपकी अभी एक नई बुक आई है असत्यमेव जयते और इसका विमोचन भी हो चुका है और ये कहीं सारी भाषाओं में उपलब्द हुई है हर जगा पर लिखा आता है सत्यमेव जयते लेकिन आपने इसका नाम दिया है असत्यमेव जयते तो जैसे आपने सही कहा कि यह भारत की पहचान है कि कर्या कि अंयवे यह हमारी हमारी वैलिव हैं हमारा मुल्फ लेकिन हमाई इत्यास जो लिखा गया वह इतिहास इस्तरा लिखा गया है कि हर कदम पर उसमें धृहंतियां फईलाई जूट फईलाए गए और यह जूटा इतियास हमारे ऊपर थूप दिया गया है और इसलिए असत्य में हो जायते के बाद मैंने question mark रखा है कि हालाकि जो देश अपने आपको सत्य में हो जायते के value पर चलना चाहता है उसका इतियास इस तरह क्यों लिखा गया है कि इसका मतलब यह निकलता है कि क्या यह असत्य में वजायते इस प्रिंसिपल पर हमारा इतियास लिखा गया है तो यह प्रश्म मैंने पूचा है और उसका उत्तर यह है कि सचमुच हमारा इतियास पूरी तरह से असत्य तरीके से हमें सि जो है यह कम्मिनिस्ट का लाल रंग है उन्होंने उसमें सब प्रांतियां फैला ही है सब जूट फैलाएं तो यह लाल रंग का अगर हम निकाल देते हैं तो हमारा इतियास फिर सत्य में वजयते बन जाएगी जी यानि के जो वामपंति जो कम्मिनिस्ट लोग हैं उनके द्वारा फैलाया गया एक जूट अगर उसको निकाल दिया जाए तो भारतिय परंपरा में जिस प्रकार से सत्य में जयते होता आया है वैसा ही रहेगा लेकिन यहाँ पर जो सम्मिश्रण किया रहा है वामपंति ग जूट है अनेक जूट है तो किस जूट को आप सबसे ज्यादा खतरनाक मानते हैं कि इन सारे जूटों और मैं उससे पहले पुछना जाओंगा कि सबसे पहले जूट क्या है या आपकी पुस्तक में भी जो सबसे पहले इंडिकेट किया गया है वह वामपंति का कौन सा जू और जिसे मैं mother of our distortions ऐसे बोलूँगा वो है Aryan invasion theory या अर्यों के आक्रमन का सिद्धान्त है इतना खतरनाक है यह पूरी तरह से जोटा सिद्धान्त है पूरी तरह से इसमें इसका एक भी प्रमान उपलाब्द नहीं है कि आर्या भारत की बाहर से पश्चिम की दिशा से भारत म की पश्चिम दिशा से रशिया के दक्षिम में जिसे स्टेप्स प्रदेश करके बोलते हैं वो स्टेप्स से लोग भारत की तरफ आएं वो बोरे रांके थे सुनरे बात वाले थे नीली आखों वाले थे और उन्होंने बारत में आके यहां की जो द्रवीडियन सभ्यता थी उस द्रवीडियन सभ्यता को खदेड दिया उसे दक्षिन की तरफ डखेल दिया और यहां पर आके उन्होंने अपने वैदिक धर्म की और वैदिक सवस्कृति की स्थापना की और सवस्कृत भाषय को भी रचना की इसका मतलब यह हुआ कि यह सभी चीचे जो हमारे हम जिस यह बात में बताता है और यह सरा सर गलत वर जोट है तो संजी इससे इतना खतरनाक मैं क्यूं मानता हूं और एंतना गातक क्यूं मानता हूं इसे यह हुआ कि भारत में तरह तरह के जगड़े पैदा हो गए यह सब जगड़े जो है यह उसका मूल जो है उसका आधार जो है वो यह जूटी थेरी है सबसे पहला सबसे बड़ा और सबसे खदर्मक जोट है इसा मैं मानता हूं जी खड़ी की गई है और फिर यहाँ पर वही चीज सामने आती है कि दो बैलोग की लड़ाई में शेर जो होता है वो उनका फाइदा उठा लेता है यानि कि जो नरबक्षी लोग हैं जो मांसाहारी लोग हैं जानि कि खून खराबे मिश्वास रखने वाले लोग इन लोगों की आपसी लड़ाई का बेनिफिट लेते हैं फाइदा उठा लेते हैं तो यह कह सकते हैं कि भारत को तोड़ने और फिर उसके उपर राज करने की सबसे बड़ी थियोरी आलियन इन्वेजन थियोरी दी गई है जिसका आपने इसमें खुलासा किया है और बताया है कि यह है जो व्यक्ति सबसे ज़्यादा इन्फ्लेंस होता है वो थे स्टुडेंटेज तो स्टुडेंट्स को तो लेकिन पढ़ाय यह जा रहा है कि यह आरिये बाहर से आये थे और मुगलन जो साशक थे यानि के मुसलिम शाशक जो थे वो भारत में समासुधार करने के लिए आए इसक सम्रिद्ध बनाने के लिए और एक गॉल्डन एरा था आठ सो साल तक यहां पर राज किया गया तो क्या आपने जो इसलामिक शासन भारत में रहा और जो आज उनकी महानता के विशय में बच्चों को पढ़ाया जाता है क्या आपने उसके विशय में भी कुछ सब्जेक्ट रखा है कि इसलामिक शासन पर आने से पहले में थोड़ा अर्यंग इंडिविशन तेयरी किस तरह पैदा हुई और क्यों पैदा की यह आपको बताता हूं हाँ जी जब अंग्रेज वक भारत आये सबसे पहली सोला सो चौदा में इस इंडिया कंपनी के एक आफिसर थे सर थ अंगिर बाधशा के दरबार में आए और उन्होंने भारत में व्यापार करने की अनुमती प्राप्त कर लिए अंगिर बाधशा से पहले उनका उनकी मत्वा कांख्षा के एवल यह थी कि भारत में अपना व्यापार पैसा बनाए उनका में इंट्रेस था टु मेंट मुनी लेकिन जैसे समय बीता गया तो 1750 साल तक उनको यह आईसास होने लगा कि भारत में हम अपना राज भी प्रस्तापित कर सकते हैं सिर्फ यापार नहीं बड़ पॉलिटिकल इंफ्लुएंस भी हम भारत में अपना जमा सकते हैं तो 1757 साल में उनका प्लासी की जो लड़ाई थी बंगाल में वह उन्होंने जीत दी 1818 में उन्होंने मराठों को पराचित कर दिया और उसके बाद उनके पक्की गारेंटीय हो गए कि अभी हम भारत में हमारा राच वह सालों साल चलने वाला और यह हमारे सामराज्य का बड़ क्या रिष्वेंस करें कि यह खुद होके हमारे जालक थे वह यह चाहते थे कि भारतिया लो dog जो है उनमें इस तरह की हंड़ता की भावना पेडा हो इस तरह का आत्म-सम्मान सन्वन का इस तरह ख़दम हो जाए यह उह कि कुद होके हमारे इस Тоा कि इसा मानने लगेंग 현재 कि यह साथ्य करने के लिए उन्होंने इस ठीरी का निर्मान किया जिसमें उन्होंने यह बताए कि आपके पास जो कुछ भी अच्छा है आपका आपकी संस्तुरुति है वो सब पश्चिम से आये गोरे लोगों ने आपको दिये जी आपको भी से गृषड से सिंधियर सांहें सब इन चीजों की पैचांग को ग्रीक लोगों के साथ जो आपका संपर्क वा उसके बाद आपको यह सब पता चाहिए है तो हर चीज जो आपके पास अच्छी है वो सब आपको पश्चिम से आये गोरे लोग ने देए अब हम बिड अब हम आपको अबेधनेकता सिका रहे हैं नहीं टेकनोलोशे हैं हम आपको रेल वे देर हैं पॉस्ट आफूस देर हैं तो अभी आपको पुछ नहीं चीजे आपको तो इसको इनी छोचए गुलान करना चाहिए ऽे controller प्रमाण क्या है तो इस थेयरी का एक भी प्रमाण को लब्द नहीं जी उल्टा ये सब संस्कूरूती और भाषा जो है यो बारत से पश्चिन की तरफ गई है इसके कही साथ प्रमाण को लब्द बिल्कुल आपकी वीडियो शाहिद रोगे है तो यह मैंने दिखाने की कोशिश किया है कि हमें आपस में लड़ाने वाला यह जो सिद्धान्त है यह किस लिए पैदा किया गया इसके दिमाग से कलपना निकली क्यों निकली और इससे परिणाम क्या हो रहा है जैसे आप दिखेंगे कि अभी ऐसा बोला जा रहा है कई लोग बोल रहे है कि भारत ये राष्ट्र नहीं है इस यूनीन अफ स्टेट्स इस तो इसके आगे यूं बोला जाने वाला है मैं आपको अभी बताता हूं जैसा पूला जाएगी कि दक्षिम के जो पांच स्टेट्स है वह भारत से अलग होने चाहिए और इसका अधर क्या है अर परबारतिय लोग जो है वो बाहर से आये हुए आर्या लोग है आप द्रविड लोग हो आपने उनके साथ रहना नहीं चाहिए आप अलग हो जाए प्रेकिंग इंडिया फोर्सेज जो है और ब्रेकिंग इंडिया थेहरी जो है उस अभी थेहरी का आधार यह आरे निल में आदिवासी लोग रहते हैं वनवासी लोग रहते हैं उन्हों यह बताया चाहता है कि आप आपने इस देश से अलग होना चाहिए तो यह बी जो बताया जाता है इसका भी आधार एक ही है वह है अरे निल जोड़ने की जो भी साखिशें हैं वह साजिशों का आधार सिर्फ एक ही है इसलिए बड़ा खतरनाक मामला है बहुत डेंजरस मामला है और हमें अपने लोगों को यह बताना चाहिए बहुत ज़रूरी है कि इस थेरी का कोई भी प्रमाण नहीं है एक भी प्रमाण नहीं है सब सरासर गलत चीज़ें हमें बता जाता है तो यह कभी न कभी बंद होना चाहिए इसलिए मैंने इसके उपर बहुत ज्यादा इंफसिस दिया और काम किया बिलकुल जी अब मैं बात वापस आता हूं कि जो मुगल शाशन है जी उसका ऐसा नहीं सिखाया गया फिर दूसरा दूसरी सरासर गलत बात हमें यह ब यह कि एक वे अगयाशी लोग देडा और हमेशा होले जिया है जो होले के बारत का ह来 से यह को लोग आते जए आपको आटे आ की यह का इत्हाल चाहिए लूपन जोग श्याझनाए लिए में अगर देखा जाए तो यह भी वास्तावीकता नहीं है हमारा इतियास संगर्श का इतियास से उसके लिए मैंने कई प्रमाण दिय आपको बिल्कुल संख्षिक्त में बताता हूं महमत प्रेगंबर की जब मृत्य हो गई चेह सो पतीस साल में उसके बाद अरब लोग जो थे जो खलीफा थे वहां के अभूबकर उन्होंने ये तहीं किया कि अभी इसलाम का प्रसार करने के लिए अरब से अरबस्तान से बाहर निकलके मुहीम शुरू करनी चाहिए और उन्होंने चारों तरफ अपने सेनिकों को भे उन्होंने पूर्वा दिशा में अफ्गेनिस्तान से लेके पस्चिम में स्पेन तक मगर आप दुनिया का नक्षा सामने लाओगे तो करेब इतनी बड़ी जगा है इतना बड़ा प्रदेश है इसको केवल 25 साल में उन्होंने पूरी तरह से जीत लिया जी पानों जैसे एक मानवी सुनामी थी हूँ इसके सामने कोई नेटिक से का यह पूरा एरिया है इसमें दो बड़े सामराज्य थे एक तक बाइजन्टाइन सामराज्य जीसे इस्टन रोमन एंपायर भी बोलते हैं इसमें सीरिया है एजिप्त है तेन यू है नार्दन आफ्रिका यह सब बाइजन्टाइन एंपायर का हिस्सा थे तो यह बहुत बड़ा शक्तिशाली सामराज्य था लेकिन यह सभी प्रदेश जो है इजिप्त को उन्होंने चार साल में जीद लिया है उन्होंने सीरिया और पलेस्टाइन को आठ साल में जीद लिया है उसी तरफ था ससान सामराज्यों को भी उन्होंने इरान को उन्होंने आठ साल में जीद लिया है इराग को केवल दो साल में जीद लिया है उसको चार साल में जीद लिया है पूरा मध्य एशिया उन्होंने सव साल में जीद लिया कजागस्तान ताजिकिस्तान उजबेकिस्तान और पूरा नार और उसके बाद कुल मिला के 250 साल में उन्होंने ये पूरे प्रदेश के लोगों को इसलाम धर्म स्विकार में को मजबूर किया और उनको अरब भाषा अरेबिक भाषा भी उन पर थोप दी तो उरिजिनल भाषा हैं जो थी वो लोगों को भूलना पड़ा अपना अरजिनल ध अब इसके कंपारिशन में आप देखिये भारत में क्या हुआ उन्होंने अपना आक्रमन शुरू किया 636 साल में और पहला अक्रमन उन्होंने किया ठाणे के ओपर जो मुंबई के नस्दिक ठाणे हैं महां पर पहला अटक किया उन्हें थार का सामना करना पड़ा उसके बा से कभी जमीन के रास्ते से और हर एक बार उनको बहुत करारी हार का सामना करना पड़ा उन्होंने उनका खलीफा था उसने एक ऐसा फत्वा निकाला कि अभी हिंदुस्तान के तरफ जाना आप बंग कर दो क्यूंकि हमारा बहुत अप्सान होता है उदर जाने से यह जो से साथ सो ग्यारा मतलब करीकुरे सतर साल यह लोगों में भारत की भूमी पर इनको पैर भी रखते नहीं है और इसी की अगर आप तूलना करेंगे कि बागी पूरी दुनिया में क्या हुआ तो आप मैंने जैसे पता है 125 साल में उन्होंने तो पूरा का पूरा आधा अधी अधी दुनिया उन्होंने जीत ली जित लिए और कंपेर टो लाड़ में सब्तर साल तक तो तो पैर भी ने जमा पाए हो एक पैर भी नहीं रख पाए बहुआ को जीत लिया मुहमभग बिं कासीम ने और हमें ऐसा लगता है कि पहले यह जीता और उसके बाद बार बार वो बिल्कुल गलत बात है क्योंकि मुहम्मद बिन कासिम ने सिंद चीतने के बाद अरब सेना ने भारत में और अंदर गुषने की कोशिश की वो पूर्वा की तरफ राजपुताना और गुजरात की तरफ आगे बढ़ना चाहते थे मद्द प्रदेश की तरफ तब चितोड़ के राजा थे बाप्पा रावल उन्होंने चार राजाओं को एक साथ जोड़ लिया वो थे गुर्जर प्रतिहार राजा नागभट्ट राष्टर कूट के राजा जैवर्मन जैसी हमर्मन और चालुक के राजा पुलकेशिन और यह चारो राजाओं ने एक होकर अरवों को इ इरान और मध्य अशिया तक पहुच गए और उन्होंने रावल पिंडी जो शहर है वह बापा रावल ने वहां पर बनाया कि फिर भारत के उपर इस तरह के आकरमन्ट ना हो इसलिए एक वहां पर पोस्ट जिसे हम बोलते हैं उस आउपोस के रूप में उसने रावल पिंड करते लिता दित्य ने इन अरब सेनाओं को फिर धूल चटाई बहुत जबरदस थार करना करना पर है उसके बाद यह अरब भारत से वापस चले गए और उसके बाद तीन सो साल तक उन्होंने भारत की तरफ आग उड़ा कर भी नहीं देखने हमें ब्लुकुल पता ही नहीं ह तो दिल्ली में जो पहला इस्लामिक शासन बना वो बारा सो चे में बना जो जिसे हम बोलते हैं तो 636 से लेके बारा सो चे तक मतलब परिक्वरी 600 साल भारत की मुख्य भूमी पर उन्हें अपना शासन प्रस्थापित नहीं बिल्कुल वही देखिए बाकी जगा क्या हुआ इसता ब्लेश कर लिया ब्लिटेशली अपना राज्यी सेटाबिश कर लिया और कल्चरली न लिंग्विस्टिचली जैसे हम कह सकते हैं कि अपनी भाश्या और अपनी संस्कृति और अपना धर्न है कैवल 250 साल में पूरी दूनिया में उसको करवा है लेकिन भारत में 600 साल के बाद पहली बार मुख्य भूमी पर उन्हें अपना राज मिला और पस्ताभी कर सके और करीब करीब 1100 साल के बाद भी पूरा भारत उनके कब्जे में कभी भी नहीं आए जैसे दिजह नगर सामराज जता शुवाजी महाराश थे असान्या हों अखिर तक इसलामी प्रभाव के नहीं आए और पूरे भारत को यह लोग कभी भी अरभ भाश थोप नहीं सके और इसलाम धर्म सोप नहीं सके हमारी इंदुधर्म ठिका रहा हमारी वासा अटिकी रही तो बाकि दुनिया में क्या हुआ और भारत में क्या हुआ इसकी जब आप तूला ना करते हो दैज्ट भपराद का इतियास भिलत का इतियास नहीं है भारत का इतियास संगर्श का इतियास अपरorden नहीं किया औहर परुके बार बहुत दुरी तरह से हराया भी इस्ती होते हैं तो यह पढ़ाया जाता तो शायक जिस तरह हमें य LGBT ही नतरा हो कि यह आत्मासंमाने पुरा नश्ट हो गया अप मिश्वास नश्ट हो गया यह नहीं होता था इतियास सेहने अपनी पहिचान मिलती है हमेशा हरने वाले लोगों आप हमेशा इसे लोगों कि जो भी है आपके पास है उन्होंने सिखा गई इससे हमारी पैचान ही हमें नहीं पिल पए और जिसके पास पैचान नहीं है उसकी जिन्दगी मतलब जैसे अंकर शिप रहता है नहीं किया होता है तो थोड़ी सी भी हावा आई तो कहीं भी वह बटक जाता है इस तरह हालत होती है उस समाज की या उस राष्ट्र की कि जिसको अपनी पहचान का पता नहीं है और यह सबसे बुरी बात है यह सबसे गलत ब के वज़े से हम अपनी पहचान को खोच चुके हैं और पहचान नहीं होने के वज़े से हमारे देश में भग बड़ी समस्या है पैदा हुई इसलिए सभी इतियास पताना बहुत ज़रू है तो इसमें प्रांतिकार्यों के विश्य में भी काफी सारी ऐसी ब्रांतियां है ज और जिस धरा से वो आते हैं जिस भूमी से वो आते हैं वो आपने बताया कि छत्रपति शिवाजी महराज के धरा से वो आते हैं और वहाँ पर उनकी काफी पूजा की जाती है उनको माना जाता है लेकिन वामपंति गिरोह के द्वारा जो इस समय पर विपक्षी पार्टिया है वो उनके नाम पर काफी गंद मचाते हैं क्या आपने अंतिकारियों के विशह में भी कुछ इस पुस्तक में लिखा है क्योंकि आज का यूवा इस विशह में एक दम क्लियरेटी में जाना चाहता है ब्लक एंड वाइट में जाना चाहता है मैंने एक मेरा प्रक्रंण जो है इस किताब का वह मुझे पूरी तरह से भारत के सवतनतर्दा संग्राम के उपर इस बताया जाता है कि जो अंदोलन था महात्मा गांधी के नितरुत हो ही उस वजह से हमें सवतनतर्दा मिली यह बिलकुल पाइनर टूट करके हमें हमारे गले उतार दिया गया है और हम सब लोग दोरे भारत के लोग यही मान कर बटे हैं कि इस वज़े से हमें सुद्वत्रत में लेकिन सच मुझ क्या यह सही है यह गलत है यह मैंने बहुत विस्तार से लिखा है भारत में तीन तरह के अंदोलन हुए एक आंदोलन का क्रांतिकारियों का जैसे साथी विरसावर कप, भगत सिंग, कई सारे क्रांतिकार चाफेगर प्रदर्स, अधन्त कामरे, चंदशिकर आज़ाद, कई सारे लोग वे कि जन्नों ने बहुत गवरोशाली हितियास है हमारे सशेस्तर क्रांतिकारणों का, जिन्नों ने अंगरेजों से बहुत कड़ संगर्ष किया तो क्या मिली दूसरा एक प्रवाह जो है हमारे अंदोलन का वह है अहिंसक अंदोलन का और तीसरा में प्रवाह जो है वह है जो भारतिय सेना थी जो अंग्रेजों के लिए काम करती थी उसमें तरह तरह के अंदोलन ह wichtig सब्रहा फिर दूसरा वगदर अंदोलन में उज्शा लॉड़् वर में वह था और दूसरा हुआ अजो Plus कि 3 इन आले सग्राम के कि मैं इसका मैंने विश्ड संग किया ईख बहुत की इसतार से किया और आपको उसमें प्रमान के आधार पर तर्क के आधार पर मैंने यह प्रूव किया है कि जो भारत के सैङनिकों में क्रांती हुई उसकी वजह से हैंने सुद्ध तर्क देले जी कि त्रेटिश लोगों का जो राज्ट था भारत में उसका बारत की सेना जिसमें बहुत खाले भारतिये लोग थे, सभी वारतिये लोग थे, इतने हजारों मील से भारत में आगर तेवल गोरे सोल्जार्स के आदार पर उन्हें अपना राच करना तो इंपशिबल था, उन्हें बहुत बढ़ी सीन अंकडी कि, पहले वर्ल्लड War में 13 लाख भारतिय ज़वान उनके लिए लड़ रहे थे और दूसरे वर्ल्लड वर्ल में 25 लाख भारतिय जवान उनके लिए लड़ रहे थे इन ज़वानों में जब ये ये बावना पैदा हुई कि भारत को सुदंत्ता दिलाना जरूरी है और British Crown वो प्रति उनका जो उनकी जो निष्टा थी वो निष्टा जब खतम हो गई तब ब्रिटिशों को पता चला कि अभी भारत में इसके बाद राज करना ये इंपॉसिबल है और इसलिए वो यहां से भाग गया और ये जो बताया जाता है कि कॉंग्रेस की अहीं सक अंदोलन की वज़ासे हमें इस वतना तर्दा मिली ये सरा सर गलत है इसका संचित में फिर मैं आपको बताऊंगा कि कॉंग्रेस गांधीजी के नेत्रुतों में तीन अ ये ऐसकार अंदोलं बोलते हैं तो ये असकार अंदोल में इसके मांग भी रखी नहीं गय थी इसमें कि खिलाफत जो तकी में होने वाले थी हो रही थी खिलाफत होने वाला थैं वादा नहीं होना चाहिए और खिलाफत उसी तरह चलू रहनी चाहिए यानि कि जो अंदुलन था वो एक प्रो इसलामिक था और जिस तरी के से वहां वहां अलग खलीफा को ना अठाया जाए जो इसलामिक रिच्वल्स हैं और जो उनकी जो रुडिवादिता है एक खलीफा होने की उसको बढ़करार रखा जाए भारत के आंदुलन को लेकर के आजादी को लेकर करके इसमें कोई भी पक्ष नहीं रखा गया था उसमें पक्ष नहीं ता यह मांग भी नहीं थी कि यह वह चालू रहे और अश्टर्ट की बात है कि टर्की के लोग खुच चाहते है कि वहां तो यह मुस्लिम लोगों को खुश करने के लिए कॉंगरेस ने डी जी ने नोलन शुरू किया कि एक ही सिर्फ उद्श्ट था उसका कि मुसलमना को खुश किया जाए और उन्हें भारत के picking स्वतनतिता संग्राम में जोड लिया जा गांदी जी का शायद ये मानना था कि हम उनका ये पक शकर उठाएंगे तो हमारे साथ आ जाएंगे और हम ब्रिटिशों के खिलाफ लटमे में हमारी मदद करेंगे लेकिन उसका मुल्टा ही हुआ कि हिंदू-मुस्लिम दंगे शुर और पूरा माहौल भारत का बिगड़ गया और हिंदू-मुस्लिम दंगों का एक सिलसिला शुरू हो गया ये पहला अंदू-मुस्लिम एकता भी नहीं हुई तो कुछ भी हासिन नहीं हुआ और साल-दो साल में अंदू-मुस्लिम खदम हो गया जी दूसरा बड़ा अंदू-मुस्लिम दिसोटीस में सिविल डिसोबिडियन्स मुमेंट जीसे बोलते हैं इसकी जो मांगे रखी गई ती ग्यारा मंगों का एक निवेदन दिया गया थ उसमें भी स्वतंतरता की मांग नहीं थी दूसरा बड़ा अंदू-मुस्लिम दाटी मार्च हुआ तो यह बहुत बड़ा मीडिया इवेंट हुआ पूरी दुनिया में उसका बच गया और बहुत गांदी जी को एक अपना इमेज बनाने में बहुत फायदा हुआ उसका प् खतम हो गए जी और उसके बाद जब गांदी जी को छोड़के गांदी आयर्विन पैक्ट हुआ और यह अंदूलन वापस ही लिया गया है जी तब उसमें 11 मांगों में से सिर्फ 5 मांगे फिर से आगे रखे गई और वो 5 मांगों में भी स्वतंतरता का तो कोई नाम भी नह अंगे थी कि जिन्हों ने अंदूलन ने बाद लिया है उनके अगर जाब वरे नोकरियां गई है तो उनको वापस लिया जाए अपने जाब में इस तरह की मांगे रखे गई और आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि इतना बड़ा अंदूलन हुआ पुरी दुनिया में उसकी पुरिया चले जाहो जैरी चर्चा होई लिकिन वह जब वापस लेया गया तब नमक के ऊपर जो टाक्स लगाया था वो ट्रिटन ना कैंसल नहीं किया लेकिन नमक के ऊपर का कर भी उन्होंने रद नहीं किया वापस स्थी तो यह भी पूरी तरह से कि लोगे दूसरा दूलन जो था वो भी पूरी तरह से पेल के पाटा यह वो था उन्री सो बैलीस का कि चले जाओ अंदॉलन जो थो तो वो 1922 में बगैर किसी preparation के अचानक गांधी जी ने डिकलेर किया उन्हें उन्हें ऐसा क्यों करना पड़ा है मैंने बहुत विस्तार से किताब में लिखा है अगर तब वो कुछ ना कर दे तो पामरेस का शायद पूरा रेलेवनसी कतम हो जाता था तो इसलिए उन्हें बगैर किसी preparation के अंदोलन शुलू कर गया और अभीजी जी जी जो गांधी इर्विन पैक्ट हुआ था वो 1931 के अश्पास हुआ था और ग्यारा बारा साल तक गांधी जी ने कुछ किया ही नहीं था यही तो मैं बोलठाओं कि हर दस साल के बाद एक अंदोलन जीस-एक्टीस में दूसरा अंदोलन अब तीसरा अंद तो वह अंदलन करीब करें 15-20 दिनों में खतम हो गया वर्ड वार चल रही थी तो ब्रिटिश लोगों कुछ सुनने के मूड में नहीं थे उन्हें पूरी तरह से दवा दिया सब लोगों को जेल में डाल दिया और वह अंदोलन पूरी तरह से खतम हो गया तोटल कंप्लीट एक किस तरह देना है बाते चल रही थी तो यह सब गलत है यह तीनों अन दोलन वी सकाई की इस का अन ऊन्दोलन और बैएलीस कांदोलन तीनों अनदोलन कुछ चन्द महीनों में खतम हो गय पुरी तरह से नाकामियाब हुए और हर दस साल के बाद एक आंजोलन जो जब हुआ तब उसमें से कोई ऐसा ऐसी शुरूंखला घटनाओं की शुरूंखला पैदा नहीं हुई कि जिसकी तीवरता इस तरह बढ़ते गई कि मतलब आज़ादी देना एक तरह से जिसमें एक और भी चीज आती है कि जब 42 में यह हुआ उसके तुरंत बाद जब अंग्रेजों ने इनके साथ मीटिंग की तो द्वीतिय विश्वयुद में भारत के सैनिक जाकर के अंग्रेजों की तरफ से लड़ें इसके लिए भी गांदी जी ने अपील की थी और यहीं न आजदी के लड़े लड़ाई हो रही थी तो यह सीधे-सीधे उनके खिलाफ आगर के खड़े हो गये थी तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो आपकी बुक है उसमें से यह सारे चीज़े निकल कर कहा हैंगी किस प्रकार से वो आजादी के लिए नहीं बलकि अंग्रेजों की ह प्रेशर होके पुरा फूट नजा है इसलिए पीच-पीच में उसको रिलीस करना है वो प्रेशर को सीधी निकालते रहे हैं प्रेशर कम करना है इसलिए कि स्थापना इसी लिए की गई थी ब्रिटिश आदमी ने की थी यून करके तो उसने यही सोचा था कि लोगों में अ सापना की कि लोगों में अगर कोई शिकायत हैं कोई असन तोश ऐक तो सरकार के सामने उन्हें पेश किया जाए ताकि सरकार उसे थे बहुत कुछ आगे बीचे करके लोगों को शांत कर सके हर 10 साल के पाद जो अंदोलन होए अज़ों नहीं काम किया प्रेशर करने था अगर कुछ भी कोई भी आंदोलन नहीं होता तो शायद लोगों के और सरकार के बीच में कोई संपर्क ही नहीं बनता और हो सकता ही कि बहुत बड़ा अंदोलन और बहुत बड़ा असन तो शकड़ा हो जाता था अत्रस सब्सक्राइब जैसे हुआ जी जी वो ना हो इसलिए य यह तीन अंदोलन जो 10 साल की गैप के बाद हूए एक एक बाद एक उनकी वज़े से भारत को सुद्धनाता मिली यह कहना सरासर गलत है क्योंकि आप कल्पना कीजिए कि 10 साल में एक अंदोलन हो रहा है वो एक मैने-दो मैने तक चल रहा है उसके बाद खत्म हो रहा है तो उ ऐसा एक ही सिर्फ गटनाकरम था कि जिसके वज़े से अंग्रेज़ों को यहां से जाना क्या बलते हैं उसको बहुत जरूरी हो गया जाने के सिवा कोई दूसरा चारा नहीं बचा वो था अजाद इंद सेना का अंदोलन आजाद इंद सेना की लड़ाई उसमें भी आजाद इ सिखाया नहीं गया जब मेरी अगर किताब पढ़ोगे तो आपको मालूम पढ़ेगा कि बहुत बड़ा असंतोश निर्मान हो गया भारत में बिल्कुल कराची से लेके आसाम तक हर जगा बहुत बड़े अंदोलन होने लगे लाखों लोग रस्ते पे उतर आए और गोलिया जवान भारतिय जवान उनने बहुत बड़ा असंतोश पैदा हुए उन्हें यह पता चला कि आरे यह अपने साथी जोते यह देश के लिए लट रहे थे और हम ब्रिडिशों के लिए लट रहे थे गिल्ट की भावना अपराद की भावना उनके मंग में पैदा हुई और इ किसी भी समय यह असंतोश का ब्लास्ट एंड बहुत बड़ा अंदोलन खड़ा हो सकता है और अगर भारतिय साइनिक अगर एक बार रस्ते उतरेंगे तो फुर उन्हें रोखना बिल्कुली इंपॉसिबल हो जाए बिल्कुली यह जब उनके मन में बैढ़ गया उनको उसकी जलक भी उन्हें मिली जब नेवल मूटी नीच से हम बोलते हैं निवी के जवान उन्हें बहुत बड़ा अंदोलन किया था करीब करीब असी बड़े बड़े जो शिप्स थे वो शिप्स के उपर जो जवान थे अपने भारतिया नौ से निक उन्होंने अगर तब कांग्रेस के लोग जाके उन्हें नहीं मनाते तो उसी दिन ब्रिटिश सरकार यहां से घत्र हो जाती है तो यह जब आंदल नौ नाविकों का नौ सेनिकों का तब ब्रिटिशों ने यह पूरा समझ लिया कि अभी एक दिन भी आ रहे ना हमारे लिए बहुत खतर ना कि हमें बारत से जाना है और बारत को सुटता देना जरूरी है इसक सुटते सर क्लेमन्ट अटली तो उनके नेत्रूत में भारत को फ्रीडम दिया गया है और 1952 में यह सर क्लेमन्ट अटली जो थे यह भारत आये थे सुटता के बाद और बेंगाल में कलकता के जो गवर्नर थे उनके यहां यह दो दिन उनके गेस्ट बनके वहां पे रहे थे वो जो बंगाल के गवर्नर थे उन्होंने सर अटली को पूछा कि 1947 में ऐसा इसी कौनसी जरूरी बात थी कि आपको बारत छोड़के जाना पड़ा पूरी तरह से फेल हो चुका था आप महायुद्ध तो जीत गए थे वर्ल बार तो आपको ऐसा कौनसा कंपॉल्शन था कि आपको सड़नली ऐसा बिसिजन लेना पड़ा कि भारत से जाना है जी उन्होंने जवाब दिया कि निताजी क्या नितुर्टव में जो अंदोलन जो आजादिन दे सेना बनी वह एक बड़ा कारण था और उनके उपर हमने जो मुकद में जला है उससे जो नौसेनिकों का सबसे बड़ा कारण था कि इसके लिए भारत से जाना स्विकर किया फिर उन्होंने फिर एक बार पोचा वह गवर्णर सामने कि आपको जो निगने था उसमें गांदी जी के अंदोलन का कितना सहभाग था वह कहां तक इसके लिए कहां था कि यह वो कारण था इसके लिए अटली साहब ने बोला कि मिनीमल कम से कम उसका इंपैक्ट था हमारे निरणे के उपर इसी वज़े से हुआ कि तो जब बिटन के प्राइम इस्टर बोल रहे हैं कि मैंने भारत को सुनता किसले ली तो हम कैसे बोल सकते हैं कि कॉंग्रेस के अंदोलन के वज़े से हमें इस तो यह सब प्रमान जो है यह सब तत्थे जो है यह एक तरफ कर दिये गए और पूरी अगें पूरी गलत कहानी हमारे गले होता रहा है है हजारों साल पहले का आरेन इंवेजन लीजिए या 1947 का स्वतनतरता सखराम लीजिए हर कदम पर हमें सिर्फ जूट बताए गए हमें सिर्फ जलत बताए गए और उसका पूरा परिणाम यही हुआ कि हमारा आत्मसंवान नश्ट हो गया हमारा आत्म बी यह बुक जो है उपलब्द हो चुकी है और यह तक्रीम चार भाशाओं में अभी आई है अभी है इंगलिष हिंदी गुजरादी और और दी को जरूर और इसको पढ़ें और अगर आपके कोई भी ऐसे सवाल है तो हमें नीचे की मेंट जरूर कर सकते हैं और हम अभी जीची का बहुत बहुत धन्यवाद प्रस्तुत करेंगे कि उन्होंने अपने इस विजिश डूल में अपना वक्त निकाला है और जो हमारे सवाल थे उसके विश्य में भी बात की है और उस तक के अंदर क्या-क्या चीजे हैं और जो महत्वपूर्ण बाते हैं उनके विश्य में भी बात की है और मैं दर्शकों से एक बार फिर से यही अपील करना चाहूँगा कि इस वीडियो को लोगों तक पहुँचाएं क्योंकि भारत का जो सच्चा इतिहास है वो लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि यह जो असत्य है जिसके आधार पर ये लोग भारत वर्श के उपर शासन करने का सपना देख रहे हैं यह बहुत ही खतरनाक है युवाओं को और खास करके जो हमारी अगली आने वाली पीडी है उनको यह बात समझने चाहिए अभी जी जी आपने अपना समय निकाला और बहुत महतोपूर्ण विशय है ये जिस पर आपने पक्ष रखा है इसके लिए आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आपके वज़े से आपके शोताओं से मैं रूबरू हो सका और उनसे कुछ बाते कर सका बहुत अच्छा लगा